तो वेडिंग एनिवर्सरी की बात हैं 25 वी आ रही है तो अब यह मानिता की आदार पर भी है थोड़ा थोड़ा सेंसेशन की आदार पर भी है क्योंकि उसमें जो लोग आएंगे वो जनरली फूड हैं डान्स है अपारिटी का जो कंसेप्ट बना हुआ है अभी तक जो अपना अभी चुल हम तो समझ रहें लेकिन नहीं समझेगज अब बाता को नहीं समझ पयेंगे तो ऐसे में इसको किस तरह से क्या करें कि समझ में रहा है कि उमानिता और संसेशन बैसने सिस्विक्रति का उसमाases जादा है नहीं तो ऐसी चीजों में हम थोड़ा सा उलग जाते हैं जब कोई भी नई विद्या या उसे जुड़ते हैं और बात समझ माने लगती हैं जी इसमें देखे एक बहुत अच्छा तरीका तो हो सकता है कि हम समय रहते पत्नी को भी वर्क्शॉप करने के लिए वर्क्शॉप करत हुआ कि जिससे उनके अं आपको सोसाइटी एक्स्टेंडर फैमिली में अपना चेंज को रखना एकदम से उतनी हिम्मत नहीं होती है था देखिए इसमें तो थोड़ा नेड़ा लेने की बात होती है क्या होता है ना अपने बात दो च्वास हैं जा तो सोसाइटी के अनुसार चले या हम समझ के नहीं लेते हैं तो शुरू में तो थोड़ा से आपको जी आवाज आ रही है मेरी आवाज आ रही है तो शुरू में तो ऐसा हो सकता है या थोड़ा रिपीट करेंगे क्योंकि बीच में आपकी आवाज मैं कहा रहा हूंँ कि अपने दो चुवास है या तो समाज में परचलीत मानेता कि अनुसार हम जीए परबाहों में उनके परभाउयव में जीए या दूसरा हम समझ का अधार पर जी और समाज को धिरे-दिरे transform करें जो समाज को बदलने का काम करें देखिए पहले वाले केस में तो नहांदर शुक है ना दूसरे कर सुख है पर ले आभी समाज में शादी भी आप accommodation है रहे लुग है आप बहुत सवरा पैसा को खर्च करंके शादी करिये समाज के दवाऊ में एक तो हम उसे दुखी रहते हैं और भय रहता है कि आगे इतना सारा कर्ज हो गया या खर्च हो गया ठीक जो दूसरा बच्चे है उसके लिए शादी भी इतने कहां फुज उटाएंगे बुढ़ापे के लिए कहां से बचाएंगे तो बहुत सारा खर्च करें तो उसमें हम दबाव में आते हैं चिंता होती है कि कई बार से संबंद भी खराब हो जाते हैं अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी बच्चे का संबंद अच्छा नहीं चला तो अफसोस भी होता है जो व्यक्ति ऐसे महंगी शादी में आता है वो भी कोई बहुत सुखी महसुस करता ऐसा नहीं वो दब दबाव में हैं वो भी दबाव में यह और बात है ना हम अपनी दबाव की बाद उनसे कह रहे हैं अपनी दबाव की बाद हमसे कह रहे हैं कि नहीं वैसे ही शादी की वरसघाट मना नहीं है अब हम बहुत पॉम्प और शूकर के मना दें तो अगले वेक्ति को लगता है कि अगर मैं इनको बता दिया कि मेरा marriage anniversary कब है पचीस साल कब पुरा होने वाला है तो ये भी हमसे पूछेंगे कि वह आपने व्यवस्ता कैसी की है अपने कैसा कारकम तैयार किया है तो वह भी दबाओ में आएंगे वह जादा अच्छा है कि इसका सही स्वरूप लिया है कि ये ज इसमें ज्यादा अच्छा होगा कि एक अच्छे औसर पर हम समाज के धिर सारे लोगों को बुलाएं जिनके साथ हमारा अच्छे से निर्वाह भी होता रहा है और हम दिन के स्वरूप बुलाएं जिसमें बहुत पॉंपन शो की जुरत नहीं है अच्छे से खाए पियें तो ज्यादा अच्छा सेलिब्रेशन होगा कई लोग याद भी करेंगे कि हां आपके हां गये थे तो बहुत सार्थक ढंक से यह सेलिब्रेशन हुआ था ऐसा तो हम लोगों प्रयूप करके देखा है विवाह में भी और ऐसे औसरों पर भी तो काफी उसका अच्छाई फल सा नाम होता है फिर उस समाज के सामने जब आप सही करस्ताव देके जाते हैं तो लोग सुईकारते भी हैं तो मैं समाज के दवाव में समाज के प्रभाव में तो आकर जीने के जया जूरत नहीं है ऊसका ?eanag बैसिकलिव ट्यार किया ज़सकता है हम सभी दी से जीएCUएं व यह हमको पैसा कमाना पड़ता है वो उतना मांट बना ही रहता है और उसके हम दबाव में बने रहते हैं उसे हम निकली नहीं पाते हैं जो पहले बात हो रही थी अभी 5-6 तरह के major concerns है जिसको लेकर सुवधा का या पैसे का बहुत बड़ा दबाव बना हुआ है एक बच्चे क education, दूसरा है बच्चों की शादी, तीसरा है अपना एक घर, चौथा है स्वाफ्त और पांच बढ़ापे में जो खर्च होंगे अब बच्चों की शादी के साथ इस सारे celebration जो लिए तो celebrations को लेकर बहुत सारा अभी हमको लगता है कि एक दबाव बना हुआ है तो उससे तो दामपत्य जीवन में हम कितना सुख पूर्वक जीए उसको celebrate कर रहे हैं और सभी ऐसा जीए इसके लिए प्रेडित कर रहे हैं तो ऐसे अशार पर जैदी हम एक दिन को साथ मिलके खाय पीए और उसमें कुछ संबंध में विश्वास के भाव स्ने के भाव को लेकर हम चर्च संबंध पूर्वक सम्मान पूर्वक जी पा रहे हैं तो बहुत यह अच्छा रहेगा उसको अगर आधा गंटा एक गंटे का सेशन उसमें एड करें तो जो हमारे आसपास की लोगे उन तक छोटा सा मैसेश तो जाएगी जाएगा चाहिए वो आगे फोलो करें नहीं करें लेकिन मैसेश पहुंचा सकते हैं जैसे वह वर्क्शोप की बाद जब भी मैं कि इसमें जाएगा चाहिए बहुत सरा जो एक्ट्रावगेंजा है ना वो डेकोरेशन को लेकर म्यूजिक को लेकर है ना आज कि डान स्वांस कर तुम सब लेकर है उड़ना करिये कुछ सार्थक करिये खिलाने पे बढ़िया स्वास्त वर्दक पॉस्टिक भोजन सब कराईए अधिक सबके साथ शेयर करिये और अनावशक खर्च मत करिये और ऐसा अगर हो जाए तो ऐसे गेट टुगेधर होते रहेंगे कि नहीं और उसमें तुछ साही दिशा भी मिलेगी में मिनमम मिनिमम सेशन कितने का अपने इंट्रोड्यूस कर सकते हैं मुझ कि ज्यादा लोग और अलग प्लां से आते हैं स intent इसा तो कई लोगों को पुरा भी लग जाता है या बुलाया कि is पर पॉस्तिodor क्या करवा रहे हैं या पर क्या फालतू किशिशने कर रहे हैं यह इस्तरगी भी होती तो कुछ मिनिमम्म प्लान क्या हो सकता है इसमें देखे मतलब यह बहुत कोई नई चीज नहीं होगी मैं तो देखता हूं अभी गाओं में जब कोई ऐसा आउसर आता है बच्चे का जन दिन होता है तो लोग हवन वगरा कराते हैं बहुत सरा उसमें जो एक रिचूल्स का सेलिब्रेशन का तरीका है कराते ही रहें यह तो छिन पर अबर अको पर कम जो लाजकर के साथ ही चंचा करें तो समथ शबिधा इस पर बात कर सके हैं हम एक दूसर से पूछ ये अपि और Алव जैसे जी रहे हैं उसमें अभी संबंद में क्या समय आ रही है क्या सहुलिय्यत हो रही है कितना से पूसेंवations speaking वाया आदि यादि बात कर सकते हैं एक sharing हो सकते हैं अच्छा उसर बन सकता है रिलॉग ऐust अज़ी मजाग चल रहा है लोग को लगता कि यह तो सुप्पूर अप्ति यह नहीं जा सकता अभी आप वीडियो देखे तो धेर सारी वीडियो बना जाते हैं तो एक इंपॉर्टेंट चैलेंज हो गया है लोग आज की दिन शादी करने से डर रहे हैं सरकारें मोटिवेट कर लोग को शादी करें पैसे दे रही हैं इंसेंटिव दे रही हैं ऐसे कई देश हो गया है जैपैन हो गया है इटली हो गया है कैनाडा हो गया है लोग को मोटिवेट के अजरा है अस्ट्रिलिया हो गया है ताकि लोग विवाह करें इतना बड़ा एक मुद्दा बन गया है हम तो अपने देश में इसको एक नॉर्मल सी बात मानते हैं विवाह करना है उसके बाद अगली पिली को जन देना है आधी-आधी तो हमको तो यह अच्छे से ऐसे धंग से सेलिब्रेट करें कि बहुत उपलब्दी की बात है कि हम दांपत्य जीवन का निर्वाह कर पा रहे हैं हमारे संबंद विछेद यू बहुत कम होते हैं संबंद विछेद नहीं हो रहा है ठीक है और अगर आप इसको ठीक धंग से कर पाएंगे ना तो बाद में आपको बहुत अच्छा सार्थक चला अगर आपके आसपास कोई सज्जन हो जो इस बात को ठीक से रख सकते हैं कि कोई साथी हो तो आपको कामंत्रित बात पिक जाएंगे